जय श्री राम, जय बजरंगबली। आज मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताने वाली हूँ और ये करना बहुत ही आसान है और एक दिन के अंदर आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। और ये चीज़ पहले भी हो चुकी है, जिन लोगों ने ये चीज़ को क्या उनकी मनोकामना पूरी हुई है। मेरे एक स्टूडेंट भी थी, वो बहुत बीमार रहती थी, हर जगह उन्होंने झड़वाया, हर एक मंदिर गए, उन्होंने हर जगह उसको दवाई दिलाई, लेकिन कुछ नहीं हुआ। लेकिन सिर्फ ये चीज़ करने से उनकी मनोकामना पूरी हो गई। और इसके अलावा एक और पर्सन है जिनकी जॉब नहीं लग रही थी, उन्होंने ये चीज़ की, एक दिन के अंदर ही उनको कॉल आ गई, उनको उनकी मनचाही जॉब मिल गई। इससे पहले मैं आपको ये बताऊं आपको करना क्या है, आपको मैं एक और चीज़ बता देती हूँ। ये जो चीज़ मैं आपको शेयर करने वाली हूँ, आपने नाम सुना होगा neemkarolibaba। उन्होंने वो हनुमान जी के कितने बड़े भक्त थे और उन्हीं ने ही ये चीज़ बताई है और कितने लोगों को इस चीज़ का फल मिला है और मैं आज आपको बताने वाली हूँ। अगर आप मेरे को नहीं जानते तो मेरा नाम कीर्ति है, मैं उत्तराखंड से हूँ। और आप कहाँ से हो आप ज़रूर कमेंट करके बताना। वैसे मैं देहरादून से हूँ, उत्तराखंड में। और फिर एक चीज़ और मैं जो हमेशा कहती हूँ कि आप अपने मन से कुछ नहीं करते, हर चीज़ आपको दिखाई जाती है। अगर आप इस वीडियो में मेरी बात सुन रहे हो तो उन भगवान की मर्जी से ही सुन रहे होंगे। तो जब भी आपको कोई ऐसी चीज़ मिले जो आपको बहुत ज़्यादा फल देने वाली है तो हमेशा आपको ग्रेटिट्यूड शो जरूर करना है। तो आप भगवान को thanks जरूर करना कमेंट सेक्शन में। चलो आगे बढ़ते हैं। तो आपको करना क्या है, या ये उसके लिए भी है अगर कोई बहुत ज़्यादा बीमार है, बहुत समय से बीमार है, कोई ऐसा पर्सन है उसको सक्सेस नहीं मिल पा रही है, या उसके अलावा आपकी कोई भी मनोकामना है, चाहे वो शादी से रिलेटेड है कुछ हो, आपको एक रेड कपड़ा लेना है और ग्यारह रुपये लेने हैं और आपको उस रेड कपड़े में वो ग्यारह रुपये बांध देने हैं। और जिस भी पर्सन के लिए वो मनोकामना है, चाहे वो आपके खुद के लिए या किसी और के लिए, आपको ग्यारह बार उसके सर पे वो चीज़ घुमानी है और मंदिर में रख देनी है। इसके बाद आपको चालीस दिन तक रोज सात बार Hanuman chalisa का पाठ करना है। मैं संकल्प की बात नहीं कर रही हूँ, ना ही आपको पानी रखने की जरूरत है, आपको सिर्फ नॉर्मली सात बार Hanuman chalisa का पाठ करना है। मंदिर में बैठ के पाठ कर सकते हो, बहुत अच्छी बात है। नहीं कर सकते तो आप जहाँ भी आपको समय मिलता है थोड़ी देर के लिए आप वैसे Hanuman chalisa का पाठ कर सकते हैं। सात बार एक साथ नहीं कर सकते तो आप अलग अलग समय कर सकते हैं, दो बार एक बार कर लिया, या आपको जैसा समय मिले। आपको एक दिन में सा, सात बार Hanuman chalisa का पाठ करना है चालीस दिन तक। वैसे तो आपकी फर्स्ट डे ही मनोकामना पूरी हो जाएगी, लेकिन फिर भी अगर हो भी जाती है पहले ही दिन, तब भी आपको चालीस दिन पूरे करने पड़ेंगे, क्योंकि ज़्यादातर लोगों की मनोकामना फर्स्ट डे ही पूरी हो गई थी। तो ये चीज़ आपको करनी है। और इसके अलावा जो आपको करना है, आपको एक पेपर पे अपनी मनोकामना लिखनी है, जो भी आपकी मनोकामना है उस मनोकामना को भी आपको बंद करके या तो मंदिर में रख देना है। लेकिन अगर मंदिर नहीं है, आप स्टूडेंट हो, तो आप अपने बुक्स में कहीं भी ऐसी जगह जो पवित्र है आप रख सकते हो।
ऐसा करने से बहुत जल्द आपकी मनोकामना पूरी होगी, क्योंकि एक स्क्रिप्टिंग मेथड भी है, क्योंकि आप जो चीज़ें लिखते हो आप बहुत स्ट्रांगली उस चीज़ पे बिलीव कर रहे होते हो, और जब वो यूनिवर्स में जाती है तो जब वो लौट के पूरे उसके चांसेस उतने ज़्यादा होंगे पूरा होने के जितने आपने बिलीव के साथ उसको लिखा है। मैंने आपके साथ एक चीज़ भी शेयर की थी, मैंने बुक मंगाई है द सीक्रेट, और उसमें मैंने एक चीज़ जो देखी, मैंने आपके साथ कम्युनिटी में भी लिखा था कि आपकी ज़िंदगी में जो भी हो रहा है वो आपके विचार है। आप जैसा सोचते हो आप उन चीज़ों को आकर्षित करते हो और वो चीज़ आपके साथ होने लगती है। और उसमें एक चीज़ और लिखी थी कि यूनिवर्स हमेशा आपको इस चीज़ के लिए प्रेशराइज करती है या फिर वो आपकी परीक्षा लेती है। आप, और ऐसा होता भी है नॉर्मली, आप गलत कंडीशन में या गलत सिचुएशन में पॉजिटिव सोच ही नहीं सकते, लेकिन अगर जो इंसान इन चीज़ों से उठ जाता है तो उसके साथ फिर वो चीज़ें जादू करने लगती है। और ये भी लिखा था कि यूनिवर्स में हर चीज़ है और आपको वो चीज़ को मांगना और वो चीज़ आपको मिल जाएगी। लेकिन तीन रूल लिखा है कि पहले आस्क, बिलीव, रिसीव। आपको पहले वो चीज़ मांगनी होगी, है ना, फिर बिलीव करना, बिलीव करना होगा कि ये चीज़ होगी, सच है, कोई डाउट नहीं रखना है। डाउट रखते ही उसके होने की परसेंटेज कम हो जाती है और उसके बाद वो चीज़ आपको मिल जाती है। और अगर आपको ये चीज़ अजीब भी लग रही है तो आप पहले का याद रखो, याद करने की कोशिश करो, जब ऋषि मुनि हुआ करते थे वो सारी ताकत उनके मन की थी कि वो बैठे हुए ये बता सकते हैं कि इस युग में राम जी आएंगे। ये उनके मन की पावर थी कि उनके उनके अवतार होने से पहले उन्होंने सब कुछ लिख दिया था कि क्या क्या होगा राम जीवन में, ठीक है। और पहले लोग क्या करते थे, मन की शक्ति से कहीं भी आ जा सकते थे, शरीर उनका वही है लेकिन मन से। और मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ, जो चीज़ आपने भी बिलीव की, कई बार ना किसी के बारे में सोच रहे होते हैं और अचानक से उस इंसान का कॉल आ जाएगा या मैसेज आएगा, कुछ ऐसा हो जाएगा, तो क्या होता है, वो आपने इतना स्ट्रांगली सोचा है, आपने टेलीपैथी सुना होगा कई बार, आज आप इतना दिल से सोच रहे होते हो कि सामने वाले के दिल में कहीं ना कहीं ऐसा फील हो जाता है, या उस इंसान की याद आ जाती है कि हाँ कोई मेरे बारे में, ये होता है, ये रियलिटी। आप सोचना कभी बहुत बिलीव के साथ सोचना। कभी कभी क्या होता है, आप इतने बिलीव के साथ ये सोचते हो कि यार मेरे को पैसे चाहिए, मेरी इतनी इनकम तो होनी चाहिए। ये भी लिखा है उसमें कि आप कभी ये मत सोचो कैसे होगा। इंसान जब दवाई लेके आता है उसका काम है सिर्फ दवाई को खाना, वो ठीक कैसे होगी, वो प्रोसेस कैसे करेगी, वो उसके हाथ में नहीं है। उसको इतना पता है कि मैं ठीक हो जाऊंगा, ठीक है। ऐसे ही जब आप कोई चीज कर रहे हो, आपको सिर्फ उस चीज को करना है। आप स्क्रिप्टिंग कर रहे हो लिखो, आप Hanuman chalisa पढ़ रहे हो पढ़ो, फिर आपको ये नहीं सोचना भगवान कैसे करेंगे यार, मेरी दो लाख इनकम होनी तो चाहिए, पर कैसे होगी, मतलब मैं तो ऐसा कुछ पढ़ा लिखा भी नहीं हूँ, या फिर मेरे में तो ऐसा कोई खास बात भी नहीं है। वो सोचना आपका काम नहीं है, वो देना यूनिवर्स का काम है। तो आपको सिर्फ चीजों को बिलीव करना है स्ट्रांगली। और मैं अगर आपको सच बताऊं, मैंने कभी सपने में, मतलब ये तो मेरा सपना था कि मेरे पास आईफोन हो, और ऐसा भी रहता था कि होगा, लेकिन कैसे होगा ना, ये चीज़ें भी आती दिमाग में, लेकिन ये होता था लूँगी यार मैं एक दिन। हमेशा कभी मैंने इस चीज़ के लिए किया नहीं मैं आईफोन लूँगी, और मैंने आईफोन लिया। दूसरा, मेरे को हमेशा मैं यूट्यूबर्स को देखती थी, यार मेरा भी यूट्यूब चैनल होता, मेरे भी यार काश सब्सक्राइबर होते यार, लेकिन होंगे एक दिन, एक अंदर से आता ना स्ट्रॉन्ग फीलिंग, तो वो चीज़ हुई। उसके अलावा बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, जब मैंने टीचिंग करियर शुरू किया था, मैंने पहले आपके साथ शेयर किया, मैं छोटी क्लास पढ़ाती थी, मेरे को ये था कि मेरे को इलेवन ट्वेल्थ पढ़ाना है और अपना सब्जेक्ट पढ़ाना है जो मुझे पसंद है। कभी इंसान मतलब सोचो ना इक्कीस बाईस साल का है और अभी उसका करियर शुरू हुआ, सीधा वो ऊपर के बारे में सोच रहा है कि सीधा मुझे ये मिल जाए, और कुछ ही महीने में वो चीज़ सच भी हो जाती है, क्योंकि वो इतना स्ट्रांगली बिलीव की गई थी। तो आप, और मैं एक और बात बताती हूँ, जब मैं उन्नीस बीस साल की थी ना, तो मैं आपको बताती हूँ कि मेरे भाई का ऑपरेशन हुआ था, बहुत फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो गई थी, लॉकडाउन था। मेरे दिमाग में क्या चल रहा है, ये लोन लौटाना है, ये पैसे लौटाने हैं, कैसे लौटाने मुझे नहीं पता, मुझे कुछ नहीं आता, मेरे पास कोई नौकरी भी नहीं है, लेकिन मुझे इतना पता लौटाने तो है। और जब आप इतना बिलीव करते हो ना, कहते हैं जब आप दिल से कोई चीज़ चाहते हो ना, तो पूरी कायनात आपके लिए उस चीज़ के लिए दरवाजे खोल देती है, आप पूरी कायनात आपको उस चीज़ से मिलाने में लग जाती है। पता नहीं कहाँ से मेरे को आइडिया आया कि चल यूट्यूब बना लेती हूँ, वो मोनेटाइज हुआ। जन्माष्टमी वाले दिन मेरा चैनल मोनेटाइज हुआ कुछ घंटों के अंदर ही, जबकि लोगों को ये वाले चैनल की बात नहीं करी, मैं दूसरे चैनल की बात करी तो अभी बनाया था। इसका तो पर्पज़ ही है कि मैं आपको चीज़ें शेयर कर सकूँ। मेरी वजह से अगर किसी की ज़िंदगी में थोड़ा सा भी अच्छा हो ना, तो मैं बहुत भगवान के लिए शुक्रगुजार हूँगी कि भगवान जो भी इस चीज़ को देख रहा है, और अगर किसी को भी थोड़ा सा भी फ़ायदा होता है ना, मैं मैं दिल से मुझे बहुत अच्छा लगेगा। ये पर्पस आप बोलते हो ना कई बार बिना सोचे समझे चीज़ें कर दो, वो बहुत रिजल्ट देती है। वो चैनल पे तो मैंने वीडियो डालना भी अब बंद कर दिया, मेरे पास टाइम भी नहीं होता था वीडियोस डालने का, क्योंकि मैं इतना बिजी रहती थी स्कूल, ट्यूशन, इन सब चीज़ों में। ये चैनल भी आप अगर देखोगे कभी कभी वीडियोस आ जाती है, कभी थोड़ा टाइम लग जाता है, कभी समय नहीं होता ना, बहुत काम होता है स्कूल का भी ट्यूशन का। लेकिन जब मेरे को, जब मैं कमेंट पढ़ती हूँ ना, कोई कहता है कि दीदी मेरे साथ ऐसा हुआ, आपने कहा था, मैंने आपकी वो वाली वीडियो देखी थी, मेरी इच्छा पूरी हो गई। देखो ऐसा भी होता है ना, मैं कौन हूँ, मैं कहाँ रहती हूँ, आप कहाँ रहते हो, आप किस जगह से, मतलब हम लोग आमने सामने तो नहीं मिले ना, हम सिर्फ एक वीडियो के थ्रू मिल रहे हैं, लेकिन फिर भी आप जानते हो कि हाँ दीदी वीडियो बनाती है या फिर आपने कुछ सीखा, तो कितना मतलब अच्छा लगता है। कहीं ना कहीं एक कनेक्शन तो बन गया हम लोगों का, चाहे हम यूट्यूब पे ही मिल रहे हो। कुछ लोग हैं जो कमेंट बार करते हैं, मुझे उनका नाम भी याद हो गया। तो ये चीज़ होती है, एक ऐसा कनेक्शन है जो अपने आप बन गया और भगवान ने बनाया है, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग कुछ बोलते हो, कुछ ऐसा लगता है ये भी अपनी एक फैमिली है। तो आप स्ट्रांगली बिलीव करना, जिंदगी में ना आपको रास्ते अपना आप यूनिवर्स दे देगा, भगवान खुद रास्ते दे देगा। लेकिन जिस दिन आपकी इच्छा पूरी होगी ना, उस दिन को थैंक करना मत भूलना। जिस दिन आपकी इच्छा पूरी हो जाए ना, इस टेक्निक को करने के बाद भी आप थैंक करना मत भूलना यूनिवर्स। आप आपको सोचो, आपको कोई, आपने किसी को पेंसिल चाहिए थी, आपने दे दी, थैंक यू, तो एक अलग ही फीलिंग आती है इसमें मेरे को थैंक यू, लाइक ग्रेटिट्यूड को ही आपको जब शो करता है, एक फीलिंग्स अलग आती है। अगली ऐसा लगता है कि आप उसकी और हेल्प कर दोगे। तो ऐसे ही यूनिवर्स के साथ है, उसने आपको कुछ दिया, आप उसको ग्रेटिट्यूड शो कर रहे हो, आप उसको थैंक शो कर रहे हो, तो उसको लगेगा यार इतना तो मैंने उसको कुछ दिया ही नहीं, क्योंकि ब्रह्मांड बहुत बड़ा है, हम इतने से भी नहीं है उस ब्रह्मांड में। आपकी इच्छा उस ब्रह्मांड के लिए बहुत छोटी सी चीज़ है। आप मांग के देखना, बिलीव करके देखना, बिना किसी डाउट के देख मांगना, आपको वो चीज़ जरूर मिलेगी। चलो ये वीडियो बहुत लंबी होगी, मैं कभी इतनी लंबी वीडियो बनाती नहीं वैसे, तो मैं इस वीडियो को यहीं पे बंद करती हूँ। और आप जब भी इस वीडियो को देखें तब उस चीज़ को कर लेना, स्पेशली मंगलवार और शनिवार को करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। वैसे कोई ज़रूरी नहीं है कोई स्पेसिफिक डे, आप कभी भी कर सकते हो। तो मैं इस वीडियो को यहीं ख़त्म करती हूँ। जय श्री राम, जय बजरंगबली। भगवान आपकी हर एक मनोकामना पूरी करे। आप कहाँ से हो कमेंट करके जरूर बताना।